झटपट दुकान स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने तक। बिग ब्लिस बिग ब्लिस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
बात करें यहाँ से अगर अब सोयाबीन की, तो सोयाबीन का फरवरी वायदा देख रहे हैं तिरसठ सौ के ऊपर ट्रेड करता नजर आ रहा है। वहीं से बात करें जनवरी वायदा की, तो जनवरी वायदा चार फीसदी के ऊपरी सर्किट के साथ बासठ सौ सैंतालीस पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। देख रहे हैं कि जो सोयाबीन वायदा बाजार में बीते कारोबारी सप्ताह छः हज़ार तक के लोज दिखा चुकी थी, चौंसठ सौ का स्तर तोड़ने के बाद अब वही सोयाबीन एक बार फिर से उठती हुई नजर आई है, तिरसठ सौ पर ट्रेड करती नजर आ रही है। हाल फिलहाल में अभी सोयाबीन में निचले स्तर देखने को मिल सकते हैं। हो सकता है कि वायदा बाजार सोयाबीन का 6000 से भी नीचे चला जाए। आपको बता दें कि विदेशों में अभी हमने देखा था कि ब्राज़ील और अर्जेंटीना में सूखे के हालात थे, जिसकी वजह से सोयाबीन की कीमतों में तेज़ी देखने को मिल रही थी। लेकिन अब वहाँ पे बरसात भी देखने को मिली है थोड़ी बहुत, जिसकी वजह से जो सेंटिमेंट्स हैं वो थोड़े पॉजिटिव बने हैं सोयाबीन को लेकर कि जो पहले उत्पादन के अनुमान में कमी की गई थी उसमें कुछ सुधार भी हो सकता है, लेकिन उत्पादन इतना नहीं होगा कि जो बीते साल हुआ था उन दोनों देशों में उसको पार कर जाए या उतना भी हो जाए। उत्पादन अनुमान में जो कटौती की गई थी उसमें थोड़ी बहुत बढ़त देखने को मिल सकती है, लेकिन उत्पादन अभी भी कम ही रहने वाला है, जिसकी वजह से अभी हाल फिलहाल में वायदा बाजार में आगे जाके तेजी भी ज़रूर बनती नजर आएगी। लेकिन छोटी अवधि के लिए सोयाबीन में अभी गिरावट देखने को मिल सकती है और उसी का ही असर है कि हम सोयाबीन में अभी हाल फिलहाल में नरमी आते हुए देख रहे हैं, लेकिन वैश्विक उत्पादन में गिरावट भी ज़रूर देखने को मिल सकती है। दरअसल वहीं से बात करें चाइना की, तो चाइना में भी सोयाबीन का जो आयात है उसमें गिरावट देखने को मिली है। दरअसल चाइना में पशुओं को वहाँ के जो लाइव स्टॉक सेक्टर है, जो पशुधन क्षेत्र है, वहाँ पर सोयाबीन, वहाँ उस सेक्टर से चाइना में डिमांड सोयाबीन की कम देखने को मिली है। वीट फीडिंग ज़्यादा देखने को मिली, यानी कि पशुओं को इस बार वहाँ पर चाइना में गेहूँ ज़्यादा खिलाया गया है सोयाबीन के मुकाबले, जिसकी वजह से वहाँ पर सोयाबीन के आयात में गिरावट देखने को मिली है। और चाइना 2025 तक सोयाबीन का उत्पादन अपने यहाँ बढ़ाने की सोच भी रहा है। इसी के चलते हम देख रहे हैं कि सोयाबीन का वायदा बाजार थोड़ा लुढ़कता हुआ नजर आया है, लेकिन वैश्विक सोयाबीन उत्पादन में कमी ही रहने वाली है, अभी भी कुछ एक्सपर्ट्स का ऐसा मानना है। वही हमारे जो एक्सपर्ट हैं मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सजेजा, उनके मुताबिक सोयाबीन का वायदा बाजार जब तक सत्तावन सौ से अट्ठावन सौ के ऊपर सस्टेन होकर ट्रेड कर रहा है एनसीडीएक्स पर वायदा बाज़ार में, तब तक सोयाबीन में फिर से निचले स्तर से बाइंग निकल सकती है, बाइंग इनिशिएट हो सकती है, निचले स्तर से खरीदारी देखने को मिलती रहेगी, जो कि सोयाबीन की कीमतों को आने वाले समय में 7000 के आसपास के लक्ष्य तक लेके ज़रूर जा सकती है। आपको बता दें कि अमित सैया के मुताबिक सोयाबीन टूटती हुई भी नज़र आ सकती है। ऐसा नहीं है कि सोयाबीन में लगातार तेज़ी ही बनेगी, सोयाबीन में गिरावट भी रहेगी, 6000 के नीचे के लेवल्स भी रहेंगे, हो सकता है कि सत्तावन सौ के नीचे भी चले जाएं। लेकिन अमित सैया के मुताबिक सोयाबीन का वायदा बाज़ार 2022 में काफ़ी ठीक-ठाक भी देखने को मिल सकता है, सोयाबीन में काफ़ी अच्छी भी तेज़ी भी बनती नज़र आ सकती है। शुरू के छः महीनों में सोयाबीन 8000, तो वहीं साल 2022 में पूरे एक साल में अमित सजेजा के मुताबिक सोयाबीन 10,000 तक के भी स्तर दिखा सकती है। तो सोयाबीन में उठापटक वाला माहौल भी ज़रूर रहेगा, लेकिन ऐसा नहीं कि तेज़ी नहीं बनेगी। वायदा बाज़ारों में, वायदा बाज़ार में भी तेज़ी ज़रूर बनेगी और अगर वायदा बाज़ार में तेज़ी रहेगी तो हाजिर में भी जो तेज़ी है वो भी ज़रूर बनती नज़र आएगी। हाल फिलहाल में तो हमने वायदा में इसलिए तेज़ी बनती हुई देखी थी क्योंकि सोयाबीन की जो आवकें हैं भारतीय मंडियों के अंदर वो थोड़ी कम देखने को मिली थी पहले के मुकाबले। किसानों ने अच्छी कीमतों की उम्मीद के चलते सोयाबीन को रोक कर रखा था, उसकी बिकवाली नहीं की थी, जिसकी वजह से प्लांटों को ऊंचे भाव पर सोयाबीन की खरीदारी करनी पड़ रही थी। इसी की वजह से सोयाबीन का जो कीमतें थी मंडियों के अंदर प्लांटों में सड़सठ सौ अड़सठ सौ तक जाती हुई नजर आई थी। तो अभी ओवरऑल रुझान सोयाबीन में अभी हाल फिलहाल में थोड़ा छोटी अवधि के लिए नरमी वाला रह सकता है, लेकिन आगे तेजी भी ज़रूर बनती नजर आएगी।
आपके प्रोडक्ट बेचने से आपकी सेल बढ़ाने तक। बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।